बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Afia's kitchen. आज मेरे किचन में बनी है चिकन मलाई बोटी। तो जी जनाब, बहुत ही मज़ेदार से चिकन मलाई बोटी की रेसिपी आप लोगों से शेयर करूँगी। रेसिपी आप लोगों ने पूरी वॉच करनी है तो बहुत जल्दी से ये बन के तैयार हो जाती है। चलिए रेसिपी को स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने बोनलेस चिकन ले लिया, तकरीबन तीन पाव के करीब है ये। एक से डेढ़ डेढ़ इंच के क्यूब्स में कट की हुई चिकन सारी की सारी धो के अच्छी तरह पानी खुश्क करके मैंने बॉल में डाल दिया। साथ ही शामिल करेंगे पाँच से छः छोटी वाली हरी मिर्चें को पेस्ट बना के ये चली गई। इसी के साथ मैं शामिल करूँगी तकरीबन पचास ग्राम के करीब फ्रेश क्रीम, ये चली गई। साथ ही शामिल कर देंगे तकरीबन आधे कप से थोड़ी सी ज़्यादा दही, अच्छी गाढ़ी गाढ़ी सी दही लेके फेंट के अच्छी तरह ये शामिल करेंगे इसमें। इसी के साथ मैं शामिल कर दूँगी वन टीस्पून पिसी हुई काली मिर्च, वन टीस्पून जाएगा इसमें नमक, वन टीस्पून डालेंगे इसमें भुना कुटा ज़ीरा, वन टेबल स्पून डाल देंगे इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट चला गया। साथ ही शामिल करेंगे दो टेबल स्पून वाइट विनेगर। आपके पास वाइट विनेगर नहीं है तो आप लेमन जूस एक से डेढ़ टेबल स्पून भी यूज़ कर सकते हैं। चला गया। अब अच्छी तरह इन सारी चीज़ों को मिक्स करेंगे। साथ ही मैंने शामिल कर दी थी कसूरी मेथी, थोड़ी सी हाथ के ऊपर क्रश करके डाल दी थी, तो जब मैं मिक्स सेव करना भूल गई हूँ, तो अच्छी तरह डाल के थोड़ी सी सारी चीज़ों को अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। आप इसे ढक के रखेंगे कम से कम चार से पाँच घंटे के लिए, ताकि अच्छे से मैरिनेट हो जाए हमारी चिकन। तो चलिए चार पाँच घंटे हो चुके हैं, फ्रिज में लाजमी रखिएगा। तो अब मैं इसको चेक कर लेती हूँ। माशाल्लाह से बहुत ही अच्छे से ये मैरिनेट हो चुकी है, सॉफ्ट हो गई है हमारी चिकन। अब इसे बारबेक्यू स्टिक के ऊपर लगा लेंगे, चार से पाँच पाँच बोटियाँ लगाएंगे ताकि अच्छे से ये पक भी जाए। तो देखिए इस तरह सारी की सारी सीखें मैं तैयार कर लूँगी। आप लोगों ने मेरे चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को लाजमी प्रेस किया करें ताकि मेरी न्यू आने वाली वीडियो को नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो देखिए माशाल्लाह से कितने अच्छे से मैं सीखों के ऊपर बोटियों को लगाते जा रही हूँ। अगर अगर आपके पास सीखे नहीं हैं तो आप डायरेक्ट इसे देचकी में भी पका सकते हैं। तो देखिए इस तरह लगा के सारी की सारी सेट करके मैं प्लेट के ऊपर जो मसाला बचेगा वो भी सारी सीखों के ऊपर ही लगा दूँगी। देखिए सारी सीखों के ऊपर मसाला लग चुका है। तो अब रखेंगे इसे पकने के लिए। सबसे पहले लेंगे एक पैन, इसमें डाल दूँगी तकरीबन दो से तीन टेबल स्पून के करीब ऑयल। अच्छी तरह फैला लेंगे हल्का सा। जैसे ही हमारा ऑयल गर्म हो जाएगा तो मैं एक एक सीख उठाऊंगी, सेट करके पैन के अंदर रख दूँगी। तो देखिए इस तरह चार सीखें मेरी इसमें आ गई हैं, बाकी बाद में पकाऊंगी। तो इनको पकने देंगे चार से पाँच मिनट के लिए। दो तीन मिनट के बाद, दो तीन मिनट के लिए एक साइड से पकाएंगे, दो से तीन मिनट के लिए दूसरी साइड से पका लेंगे। तो बहुत ज़्यादा देर तक नहीं हमने पकाना है, इतने में बहुत अच्छी मज़ेदार सी जूसी सी हमारी मलाई बोटी तैयार हो जाएगी। साइड मैंने चेंज कर दी है। तो चलिए फिर से चेक करते हैं। माशाल्लाह से बहुत ही अच्छा लाइट गोल्डन से इस पर कलर आ गया है, बहुत मज़ेदार से ये पक के तैयार हो गई है। तो इसे निकाल लूँगी मैं एक प्लेट में, जो बाकी की बची हैं वो भी पका लेंगे इसी तरह। रेसिपी आप लोगों ने ज़रूर ट्राई करनी है। रेसिपी पसंद आए दोस्तों में फैमिली में शेयर करें और मुझे कमेंट बॉक्स में बताएं कि आपकी रेसिपी कैसे बनी। तो सारी की सारी सीखें हमारी बन के तैयार हो गई हैं। अब मलाई बोटी सॉस जो होता है जो इसके ऊपर से मैं थोड़ा थोड़ा सा डाल दूँगी। आप अपनी पसंद से कम ज़्यादा कर सकते हैं सॉस को। मैंने थोड़ा थोड़ा सा गार्निश के लिए डाल दिया है। तो देखिए माशाल्लाह से कितनी मज़ेदार सी सॉफ्ट सी जूसी सी हमारी मलाई बोटी बन के तैयार हो गई है। आप लोग भी इसे बनाएं, फैमिली के साथ एंजॉय कीजिए। मुझे दीजिए इजाज़त, मिलेंगी इंशाल्लाह अगली रेसिपी के साथ। दुआ में याद रखिए। अल्लाह हाफिज़।